हेलो, नमस्कार। आज हम आपके लिए ये सुंदर सा एक कैप लेके आए हैं। देखिए, ये इसका आगे का है और ये हमारी नेक को कवर करेगा, हमारी गर्दन को कवर करेगा ये पार्ट, और ये हमारे पूरे सिर को कवर करेगा। और यहाँ पर हमने ये फेस के लिए इसको रखा है, यहाँ पर हमारा फेस आएगा इस तरीके से। और आज हम इसको बनाएंगे। आप इसको मंकी कैप, हेलमेट, जो भी कहना चाहें आप कह सकती हैं इसको। आप इस, इसे बच्चों के लिए, अपने लिए, घर में बड़े बुजुर्गों के लिए, जो बाइक चलाते हैं उनके लिए इसको बना सकती हैं। ये हेलमेट के अंदर भी बहुत आराम से फिट होगा, बहुत कंफर्टेबल रहेगा और हेलमेट पहनने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जब हम हेलमेट पहनते हैं तो हमारे कैप छोटे होते हैं, बड़े होते हैं, हम नहीं पहन पाते और हमें सर्दी लग जाती है। तो ये हमारे सिर से लेके गर्दन तक पूरे को कवर करेगा और आप किसी भी एज के लिए, किसी भी व्यक्ति के लिए, छोटा हो, बड़ा हो, बुजुर्ग हो, सभी के लिए आप इसको बना सकती हैं। फंदे थोड़े कम ज़्यादा कर लें। और मैंने इसको थोड़ी सी मोटी ऊन ली है, जो मैंने बनाया है थोड़ी सी मोटी ऊन से बनाया है और सात नंबर की मैंने इसमें निडल ली है। और यहाँ पर जब मैंने ये फंदे उतारे हैं, फंदे उतारना मीन्स जब मैंने फंदे बंद किए हैं तो थोड़े ढीले हाथ से उतारे हैं। टाइट हाथ से उतारेंगे तो वो एक जगह फिक्स हो जाते हैं, टाइट हो जाते हैं, तो फेस में फंसते हैं, वो चुभते हैं। तो ये मैंने थोड़े से ढीले हाथ से उतारे हैं। बहुत सुंदर है। और यहाँ पर देखेंगे कि आप, मैंने यहाँ पर फंदे घटाए हैं, यहाँ पर छः फंदे मैंने घटाए हैं, जिससे इसकी ये शेप बनी है। आज हम इसको बनाएंगे। बहुत प्यारा कैप है और तीन घंटे में लगभग बन जाता है ये, अगर आप सात नंबर से बनाती हैं तो। और अगर आप दस नंबर की सिलाई का यूज कर रही हैं तो कम से कम पाँच फंदे इसमें एक्स्ट्रा ले लें और दस नंबर की सिलाई से आराम से बन जाएगा। चलिए आज शुरू करते हैं इसको बनाना। और वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो सभी को शेयर करें। इसमें मैंने यहाँ पर अस्सी फंदे डाले हैं, एटी फंदे। एटी फंदे डालने के बाद मैंने ये कटवर्क का बॉर्डर बनाया है। और उसके बाद जब हमने इसको कंप्लीट किया है यहाँ पर, तो हमने यहाँ पर काउंट कर लेंगे दोबारा फंदे, एक दो फंदे कम या ज़्यादा तो नहीं हुए हैं। तो मैंने इसको कम्प्लीटली अस्सी फंदों में बनाना शुरू किया है। यहाँ से अस्सी फंदे बन डाले हैं मैंने सिलाई में। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। इसे बनाने के लिए मैंने ये कटवर्क का बॉर्डर बनाया है और कटवर्क का बॉर्डर बनाने के बाद मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। और अब हम यहाँ पर दो उल्टे दो सीधे फंदे बुनते हुए इसको कंप्लीट करेंगे। दो सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। इसी को रिपीट करते हुए हम इसका बॉर्डर बनाएंगे। देखिए, दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। इधर से भी हम दो उल्टे दो सीधे बुनेंगे। जो फंदा इधर से सीधा आ रहा है उसको सीधा बुनेंगे, जो फंदा इधर से उल्टा है उसको उल्टा बुनेंगे। हमने ये वन रो कंप्लीट कर ली है। अब हम उल्टी साइड आ गए हैं, रॉन्ग साइड। तो अब हम यहाँ पर भी देखेंगे। देखिए यहाँ पर ये दो फंदे मुझे उल्टे दिख रहे हैं और ये सीधे, तो इनको जो इधर से उल्टा है वो इधर से सीधा है, जो इधर से सीधा है वो इधर उल्टा है। तो हम वैसे ही बुनेंगे, सीधे फंदे को सीधा बुनेंगे और जो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं उनको उल्टा बुनेंगे। देखिए ये दो फंदे सीधे हैं और ये दो फंदे उल्टे हैं, तो हम ऐसे देखते हुए बुनेंगे और इसको बॉर्डर को कंप्लीट करेंगे। जितनी भी आपको इसकी चौड़ाई चाहिए आप वहाँ तक कंप्लीट करें। मैं इसको पूरा कर लेती हूँ। दो उल्टे दो सीधे फंदे बुनते हुए हम इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। देखिए इधर से खिलने लगा है बॉर्डर थोड़ा थोड़ा। ये दो सीधे दो उल्टे, दो सीधे दो उल्टे, इस तरीके से मैं इसको और बना लेती हूँ। हमने ये अपना बॉर्डर कंप्लीट कर लिया है। अब इसकी हम लेंथ देखते हैं नाप के यहाँ पर। तो हम देखेंगे कि यहाँ से देखिए ये फोर इंच, लगभग फोर इंच का ये आ रहा है हमारा। तो अब हमें क्या करना है, ये हमारी सीधी साइड है और ये हमारी रॉन्ग साइड है। अभी हमें चार सिलाइयाँ सीधी बुननी है, फोर रो। अब हम दो उल्टे दो सीधे नहीं बनाएंगे, सभी फंदों को सीधा बुनेंगे। पूरी रो हम सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। हमने एक रो सीधा बुनते हुए कर ली है। अब हम रॉन्ग साइड आ गए। रॉन्ग साइड से हम उल्टा उल्टा बुनेंगे सभी फंदों को। ये हमारी बॉर्डर बुनने के बाद सेकंड रो है। सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। इस रो को कंप्लीट करने के बाद हम एक सीधी रो करेंगे और एक फिर उल्टी रो करेंगे। बॉर्डर के बाद हमें टोटल चार रो करनी है। चार रो करने के बाद हम इसको आगे बनाएंगे। मैं फोर रोज कंप्लीट कर लेती हूँ। ये हमारी सेकंड रो है इस टाइम।
हमने यहाँ पर चार सिलाइयाँ बना ली हैं ये, देखिए। One, two, three, four. Four सिलाइयाँ करने के बाद हम यहाँ पर चार फंदों को बंद करेंगे। One, two, three, four. मैंने यहाँ पर चार सिलाइयाँ फंदे बंद कर दिए हैं ये। चार फंदे बंद करने के बाद हम पूरी सिलाई को सीधा बुनते हुए इसको कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से हम पूरी सिलाई को सीधा बुनते हुए करेंगे। चार फंदे बंद करने के बाद हमने ये पूरी सिलाई कर ली है और अब हम उल्टी साइड आते हैं। इधर हमने फोर स्टिच बंद किए थे, फोर स्टिच हम इधर भी बंद करेंगे। चार फंदे बंद करेंगे इधर भी, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बंद कर लिए हैं और ये जो बाकी फंदे हैं हमारे, इसको हम उल्टा बुनते हुए पूरी सिलाई को कंप्लीट करेंगे। पूरी सिलाई को उल्टा बुनते हुए कर लेते हैं हम पूरा, पूरी सिलाई कर लेते हैं। हमने पूरी सिलाई कर ली है इधर। अब हम सीधी साइड आ गए हैं। सीधी साइड आने के बाद यहाँ पे हमने पहले चार फंदे घटाए थे, अब हम एक फंदा और बंद करेंगे। एक फंदा हमने और बंद कर दिया। पूरी सिलाई को हम सीधा बुनते हुए पूरा करेंगे। सीधा बुनते हुए हम इसको पूरा बुन करेंगे। पूरी सिलाई कर लेती हूँ मैं यहाँ तक। इस साइड आ गए हैं। इस साइड हमने पहले यहाँ पर चार फंदे घटाए थे, अब इधर से भी हम एक फंदा और घटाएंगे। एक फंदा घटाने के बाद पूरी सिलाई हम उल्टा बुनते हुए पूरा करेंगे। पूरी सिलाई को हम उल्टा बुनेंगे। यहाँ पर हमने पहले यहाँ चार फंदे घटाए, फिर एक घटाया, फिर इस बार हम एक फंदा और घटाएंगे। यहाँ पर हमारे छः फंदे हो गए, चार, एक, पाँच और एक ये छः। अब पूरी सिलाई को हम सीधा बुनेंगे, सभी फंदों को सीधा बुनेंगे।
इधर से भी हम एक फंदा और घटाएंगे। सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। हमने दोनों तरफ फंदे बंद कर लिए हैं। देखिए इधर हमने पहले चार एक एक और इधर चार एक एक, दोनों तरफ हम इधर भी हमारे छः फंदे बंद हो गए और इधर भी हमारे टोटल छः फंदे बंद हो गए। अब हम इसमें फंदे नहीं घटाएंगे ना ही बढ़ाएंगे। अब हम इसको सिंपल बुनते हुए आगे करेंगे। जैसे हमने ये सीधी साइड बुनी है और ये इधर उल्टी साइड आएंगे तो ये उल्टी होती है, तो इसी प्रकार का हम इसको आगे बुनते हुए कंटिन्यू करेंगे। मैंने ये बुन लिया है और अब हम इसको अगर फीते से नापते हैं तो ये हमारा देखिए बारह बारह इंच हो रहा है। यहाँ पर हमारा ये बारह इंच हो रहा है। ये इसकी जो पूरी लंबाई है बारह इंच है यहाँ से यहाँ तक। अब हम इन फंदों को दो जगह बराबर बराबर बांट लेंगे। इन फंदों को बराबर करके मैंने बीच में ये मार्कर लगा लिया है। आप धागा बांध सकते हैं, सेफ्टी पिन लगा सकते हैं या दूसरा वाला पिन जैसा जो मार्कर आता है आप उसको लगा लें। मेरे पास ये था तो मैंने लगा लिया। इनको मैंने आधा आधा दो जगह बांट लिया है। अब हम इसको बुनेंगे। इन फंदों को हम यहाँ तक बुन के लेके आते हैं। तीन फंदे हम यहाँ से यहाँ छोड़ देंगे, मार्कर से पहले तीन फंदे छोड़ देंगे और बाकी सभी फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। देखिए मार्कर से पहले हमारे तीन फंदे बचे हैं तो हम इनको घटाएंगे। यहाँ पर हम सिर की शेप देने के लिए इन फंदों को घटा रहे हैं। हम इधर से ऐसे नहीं घटाएंगे, हम इधर से ये इस तरीके से हम दो फंदों को एक करेंगे और इस फंदे को ऐसे ही बुन लेंगे। मार्कर इधर ले लेंगे, पहला फंदा ऐसे ही बुन लेंगे और इन फंदों को हम इस तरीके से बुनेंगे।
देखिए, बाकी सभी फंदों को हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे और उल्टी तरफ से हम सभी फंदों को उल्टा कर बुनते हुए इधर आ जाएंगे। उल्टी तरफ से हमें यहाँ पर कोई भी फंदा नहीं घटाना है, इसको सीधा उल्टा बुनते हुए इसको पूरा करना है इस तरीके से। कोई फंदा नहीं घटाएंगे, उल्टा बुनते हुए पूरी सिलाई को कंप्लीट करेंगे। देखिए, सीधी तरफ आ गए हैं। सीधी तरफ से हमें सभी फंदों को सीधा बुनना है, मार्कर से तीन फंदे पहले तक। मार्कर से तीन फंदे पहले तक हमें सभी फंदों को सीधा बुनना है। मार्कर से पहले तीन फंदे रह गए हैं ये इधर के, तो जैसे हमने पहले घटाए थे वैसे ही घटाएंगे। इधर के दो फंदों को हम इस तरीके से घटाएंगे, देखिए इस तरीके से, और इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे। मार्कर को सिलाई में ले लेंगे, दूसरी सिलाई में पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे और इन दो फंदों को हम इस तरीके से बुनेंगे। देखिए इस तरीके से सभी फंदों को सीधा बुनेंगे और उल्टी तरफ से हमें कोई फंदा नहीं घटाना है, सिर्फ बुन, उल्टा बुनते हुए हमें सभी फंदों को बुनते हुए इधर आना है। सीधी तरफ आ गए हैं। सभी फंदों को बुनते हुए मार्कर से पहले तीन फंदों तक हम इनको सीधा बुन लेंगे। इस बार हम तीसरी बार फंदे घटाएंगे, दो बार पहले हम घटा चुके हैं। सीधी तरफ से ही फंदा घटाने हैं, उल्टी तरफ से हमें कोई भी फंदा नहीं घटाना है, सिर्फ उल्टा बुनते हुए हमें सिलाई कंप्लीट करनी है। मार्कर से पहले तीन फंदे बचे हैं, हम इन दो फंदों को एक करेंगे इस तरीके से, इस फंदे को बुनेंगे और इस मार्कर को हम इस बार निकाल देंगे। अब हमें इसकी आवश्यकता नहीं है। पहले फंदे को बुनेंगे, इन दो फंदों को दो का एक करेंगे। देखिए यहाँ पर हमारे फंदे ये घट गए हैं, तीन फंदे इधर से घटे हैं और तीन फंदे हमारे इधर से घटे हैं। टोटल हमने यहाँ पर छः फंदे घटा दिए हैं।
मैं उल सीधा बुनते हुए अपनी सिलाई को पूरा करूँगी। हमने ये बुन लिया है इतना। यहाँ पर हमने तीन तीन फंदे घटा दिए हैं और अपनी सिलाई वापस इस साइड ले आए हैं। अब हम फिर से इन फंदों को आधा आधा करेंगे इनको बंद करने के लिए। मैंने यहाँ पर मार्कर लगा लिया है। अब हम फिर इन फंदों को निकाल के जो इधर के फंदे हैं उनको निकालेंगे, सिलाई से निकाल लेंगे। ये हमने आधे फंदे निकाल लिए हैं इसके। आधे फंदे निकालने के बाद हम इधर से नहीं डालेंगे सिलाई, इधर से मार्कर की साइड से ही हम इन फंदों को दूसरी सिलाई में लेंगे, क्योंकि हमारा धागा इधर था तो हमने इसी साइड को ये लिए हैं। अब ये जो फंदे हैं हमारे इधर वाले जो फंदे हैं, ये जो फंदे बचे तो इनकी भी साइड हम चेंज कर लेते हैं, क्योंकि हमें इधर की साइड पॉइंट चाहिए। तो हम इन फंदों को भी निकाल करके इस साइड से सभी फंदों को सिलाई में ले लेंगे। सभी फंदों को सिलाई में ले लिया है। देख लें कि कोई फंदा रह तो नहीं गया है। देखिए हम इस तरफ आ गए और ये हमारा धागा है, हमें धागा तोड़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब हमें थ्री नीडल से हम इसको बंद करेंगे। देखिए पहला एक फंदा हम इस सिलाई का लेंगे और एक फंदा हम इस सिलाई का लेंगे, इस तरीके से दोनों फंदों को निकाल देंगे। वापस एक फंदा इस सिलाई का और एक फंदा इस सिलाई का, ये बुन लिया। अब जो ये पहला वाला फंदा है इसको इसके ऊपर से गिरा देंगे इस तरीके से। अब वापस एक फंदा इस सिलाई का और एक फंदा इस सिलाई का, इस फंदे को पहले इधर वाले फंदे को इसके ऊपर से गिरा देंगे। एक फंदा इस तरफ तरफ का और एक फंदा इस तरफ का बुनेंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से गिरा देंगे। इसी तरीके से हम सभी फंदों को बंद करेंगे। देखिए इस तरीके से हम सभी फंदों को बंद कर लेंगे। इनको सभी फंदों को बंद कर लिया है और ये हमारा एक लास्ट का फंदा बचा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ऊन को काटेंगे और इस फंदे के बीच से यहाँ से इसको निकालेंगे और इसको खींच देंगे। इसको हम और टाइट करके यहाँ से कट कर देंगे। ये हमने सिल दिया इधर से। यहाँ पर देखिए इसकी थोड़ी सी राउंड शेप आई है अंदर को झुकी हुई इस तरीके से, वरना अगर हम यहाँ के फंदे नहीं घटाते तो यहाँ को चोंच बन जाती। ये हो गया इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, देखिए यहाँ से जहाँ से हमने ये फंदे घटाए थे, जहाँ से हमने ये फंदे घटाए थे, घटाई करी थी, देखिए इस तरीके से इस साइड और इस साइड। तो अब हम यहाँ से लेके यहाँ से शुरू करेंगे और ये उठाते उठाते फंदे इस साइड यहाँ तक हम इसके फंदे उठाएंगे। तो हम फंदे उठाते हैं। धागा जोड़ लिया है मैंने। अब हम यहाँ पर फंदे उठाएंगे। तो जो हमने फंदे की घटाई करी थी, घटाए थे, वहाँ से ही हम इनको उठाएंगे। तीन, चार, जहाँ पर हमने चार फंदे घटाए थे हमने वहाँ से चार ही फंदे उठाए हैं। देखिए चार फंदे उठाए हैं। अब हमने जहाँ ये पहला फंदा बिना बुना लिया था तो वहाँ पर जाली सी बन गई है, वहाँ से हम फंदे अपने उठाते रहेंगे। देखिए हमने पहला फंदा बिना बुना लिया था तो इस साइड में जाली बन गई है इस तरीके से, तो हम वहाँ से ही फंदे उठाएंगे। देखिए जैसे ये, ये बन गई है ना, तो इसके नीचे से हम फंदा उठाएंगे तो इससे बराबर बराबर फंदे उठेंगे दोनों साइड। तो मैं सारे फंदे उठा लेती हूँ इस साइड के भी, और घुमाते हुए इसके इस साइड तक के फंदे मैं उठा लेती हूँ यहाँ तक के। हमने दोनों साइड से फंदे उठा लिए हैं। अब देखते हैं कितने कितने फंदे हैं, क्योंकि हमें बराबर बराबर फंदे चाहिए, इधर भी बराबर होने चाहिए और इधर भी बराबर होने चाहिए। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस और ये दो बत्तीस, बत्तीस फंदे हो गए हमारे इधर इस साइड में, क्योंकि यहाँ पे ये जोड़ लगा हुआ है जहाँ पर हमने फंदे बंद किए थे। अब इधर के फंदे गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह दूनी तीस और ये दो बत्तीस। हमारे इधर और इधर दोनों तरफ बराबर फंदे हैं। अब हम इसका एक उल्टा और एक सीधा बुनते हुए इसका बॉर्डर बनाएंगे। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। इसी तरीके से हम इसको कंप्लीट करेंगे। आपको जितना भी बड़ा बनाना है ये बॉर्डर उतना बड़ा बना लें इसको। मैं अपनी पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ। एक सीधा एक उल्टा बुनते हुए हमने एक सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब हम सीधी साइड आ गए हैं। इधर से देखिए, आपको जो फंदा उल्टा लग रहा है उसको उल्टा बुनना है, जो फंदा आपको सीधा दिख रहा है उसको हम सीधा बुनेंगे। ये हमें उल्टा मिला है फंदा, देखिए ये सीधा फंदा है तो धागा पीछे करेंगे, सीधा बुनेंगे। इसी प्रकार हमें उल्टा, एक उल्टा और एक सीधा बुनते हुए हमें पूरा बॉर्डर कंप्लीट कर लेना है, जितनी भी हमें उसकी चौड़ाई चाहिए। बॉर्डर बना लिया है मैंने। हम इसको इंच से नाप के देखते हैं इसकी चौड़ाई कितनी है। देखिए हम यहाँ लगाते हैं और ये हमारे डेढ़ इंच, डेढ़ इंच का हमारा ये बॉर्डर है, यहाँ पर आ रहा है ये, ये हमारा डेढ़ इंच है। यहाँ पे थोड़ा कट गया है तो टेप लगा रखा है मैंने, लेकिन यहाँ पर डेढ़ इंच का बॉर्डर हो गया है। अब हमें सभी फंदों को बंद करना है। पहले हम दो फंदों को बंद करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे, देखिए इस तरीके से। फिर हम दो फंदों का एक करेंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से गिरा देंगे इस तरीके से। फिर हम दो फंदे बंद करेंगे, दो का एक करेंगे और फिर इस फंदे को इसके ऊपर से गिरा देंगे। एक तो ये तरीका है इसका, और एक तरीका ये है कि आप बार-बार दो फंदे बंद किए, इस फंदे को वापस सिलाई में ले लो, फिर दो फंदे बंद करो, इस फंदे को वापस सिलाई में ले लो और फिर दो फंदों का एक करो। एक ही तरीका है। आपको जौन सा तरीका भी अच्छा लगे जिसमें आप अच्छे से कर पाएँ, आप उस तरीके से कर दें। सिलाई को, धागे को ज़्यादा खींचे ना, हाथ को थोड़ा ढीला रखें।
देखिए, मैं सभी फंदों को बंद कर लूँगी। जब भी आप इन फंदों को बंद करें तो इसको आप उल्टी तरफ़ से करें बंद। उल्टी तरफ़ से देखिए मैं दिखा देती हूँ, ये मेरी उल्टी साइड है और मैं उल्टी तरफ़ से बुनते हुए इसको बंद कर रही हूँ, क्योंकि इसकी जो फिनिशिंग है वो हमारी सीधी साइड आई आती है। देखिए ये चेन बनती हुई आ रही है। अगर हम सीधी तरफ़ से बंद करते तो ये चेन इस साइड आती है, इधर की साइड। तो मैं सभी फंदों को बंद कर लेती हूँ। सभी फंदों को बंद कर लेंगे इसी तरीके से। सभी फंदों को बंद कर लिया है और ये आखिरी फंदे का लूप रह गया है ये। तो हम इसको क्या करेंगे, जितना धागा हमें यहाँ की यहाँ तक सिलाई में चाहिए उतना धागा लेके इसको कट करेंगे। कट कर दिया। अब इस धागे को इस फंदे में से अंदर से निकाल के खींच देंगे तो यहाँ पर एक नोट लग जाएगी। देखिए नोट लग गई। अब हम इस, ये जो पार्ट हमारा खुला हुआ है, देखिए ये जो खुला हुआ है, अब हम इसको बंद कर लेंगे। आपको जैसे भी अच्छा लगता हो, बंद करना आता हो, आप उस तरीके से कर लें, लेकिन इस तरीके से करें कि सिलाई कम से कम दिखे। तो हम बंद करते हैं, सुई ले लेते हैं इसके लिए। मैं इसी साइड से सिलाई करूँगी इसकी। तो सबसे पहले तो हम इसी को जोड़ेंगे और इस तरीके से जोड़ेंगे कि यहाँ पर जोड़ कम से कम दिखे, क्योंकि ये चेहरे के सामने आएगा तो यहाँ पर जोड़ नहीं दिखना चाहिए। ये मैंने पक्का कर लिया। इस तरीके से देखिए। अब इसी तरीके से हम इधर से लेंगे फंदे और हल्का सा खींच देंगे। देखिए इसी तरीके से हम इधर से लेंगे और इधर से, तो ये इधर से फंदे बंद हो रहे हैं। इसी तरीके से हम इसको सबको सिलेंगे। और ये हमारा कैप रेडी हो गया है। हमने यहाँ पर सिलाई लगाई है, बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है कि यहाँ पर सिलाई है, बहुत बारीकी से सिलाई लगाई है। तो और बहुत प्यारा है ये, देखिए बहुत सुंदर लग रहा है। आप यहाँ पे कट वर्क का बॉर्डर ना बनाएं तो आप प्लेन बॉर्डर भी रख सकती हैं, बहुत सुंदर लग रहा है ये। आप इसको बनाएं और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अच्छा लगे तो प्लीज़ सभी फ्रेंड्स में इसको शेयर करना। Thank you.